हिंदू धर्म में माँ दुर्गा की आराधना बड़े ही श्रद्धा भाव से की जाती है। Navratri के दिनों में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों के पूजन अर्चन का विशेष महत्व है। माँ दुर्गा को शक्ति का प्रतीक माना जाता है और इनको महिषासुर मर्दनी के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन कई बार माँ की तस्वीर या मूर्ति को देखते समय एक बात बहुत लोगों के मन में आती है कि आखिर माँ दुर्गा के अस्त्र शस्त्र धारण करने का रहस्य क्या है और ये माता को किसने भेंट किए थे। तो आइए आज हम आपकी इस जिज्ञासा को कुछ कम करते हैं। माँ इसलिए धारण करती है अस्त्र शस्त्र। देवी bhagwat puran के अनुसार महिषासुर जो कि एक असुर था, का आतंक बहुत बढ़ गया था। तब देवराज इंद्र सभी देवताओं के साथ त्रिदेव यानी ब्रह्मा, विष्णु, महेश के पास गए और महिषासुर की शक्ति और आतंक के बारे में उनको बताया। सभी देवताओं ने त्रिदेवों से रक्षा की गुहार की तो ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों देवों के शरीर से शक्ति का पुंज निकलकर एकत्र हुआ, जिसने माँ दुर्गा का रूप ले लिया। उस समय सभी देवताओं ने अपनी अपनी शक्ति देवी दुर्गा को प्रदान की थी, जिसमें अस्त्र शस्त्र भी शामिल थे। उसके बाद maa durga ने महिषासुर का वध करके देवताओं और सारी सृष्टि को उस असुर के आतंक से मुक्त किया था। maa durga के अस्त्र शस्त्र धारण करने का उद्देश्य दैत्यों का नाश करना और भक्तों को अभयदान देना था। नव दुर्गा को पापों की विनाशिनी कहा जाता है। देवी के अलग अलग स्वरूपों में अलग अलग अस्त्र शस्त्र हैं, परंतु ये सब माँ आदि शक्ति के ही विभिन्न रूप हैं। देवी के सर्वाधिक अर्थात अठारह हाथ उनके महालक्ष्मी स्वरूप में दिखाई देते हैं। इस स्वरूप का वर्णन करते हुए कहा गया है कि ओम अक्षस्त्रपशुन गदेशु कुलिश पद्म धनुष कुंडिका दंडम शक्तिम से च चर्म जलज घंटा सुराभाजनम शूलम पाशसुदर्शने च दत्ति हस्ते प्रसन्नाना सेवे सैरभमर्दिनी में महालक्ष्मी सरोज स्थिता। इसका अर्थ है कि मैं कमल के आसन पर बैठी हुई प्रसन्न मुख वाली महिषासुर मर्दिनी भगवती महालक्ष्मी का भजन करता हूँ, जो अपने हाथों में अक्षमाला, फरसा, गदा, बाण, वज्र, पद्म, धनुष, कुंडिका, दंड, शक्ति, खड्ग, ढाल, शंख, घंटा, मधुपात्र, शूल, पाश और चक्र धारण करती है। इनमें से कई प्रमुख दिव्यास्त्र विभिन्न देवताओं द्वारा देवी को अर्पण किए गए हैं। आइए देखते हैं कि वे अस्त्र शस्त्र कौन कौन से हैं। त्रिशूल। भगवान शिव ने मां दुर्गा को त्रिशूल भेंट किया था। महिषासुर का वध मां ने इसी त्रिशूल से किया था। शास्त्रों के अनुसार त्रिशूल के तीन शूल सत्व, तमस और रज गुणों का प्रतीक हैं। कहा जाता है कि इनके संतुलन से ही सारी सृष्टि टिकी हुई है। तलवार। मां दुर्गा को भगवान श्री गणेश ने तलवार भेंट की थी। शास्त्रों के अनुसार मां दुर्गा की तलवार की धार बुद्धि की तेजी और उसकी चमक ज्ञान का प्रतिनिधित्व करती है।
सुदर्शन चक्र। माँ दुर्गा को भगवान विष्णु ने सुदर्शन चक्र भेंट किया था। कहा जाता है कि ये सृष्टि का केंद्र है और ब्रह्मांड इसके इर्द गिर्द घूमता है। भाला। भाला माँ दुर्गा को अग्निदेव के द्वारा भेंट किया गया था। माना जाता है कि यह उग्र शक्ति और शुभता का प्रतीक है, जो कि सही और गलत का भेद करता है। वज्र। भगवान इंद्र ने माँ को वज्र की शक्ति का उपहार भेंट किया था। शास्त्रों के अनुसार यह आत्मा की दृढ़ता, मजबूत इच्छा शक्ति का प्रतीक है। शक्ति दिव्यास्त्र अग्निदेव ने माँ को प्रदान किया था। महिषासुर सहित अनेक दैत्य रथ, हाथी, घोड़ों की सेना के साथ चतुरंगिनी सेना लेकर युद्ध के लिए आए, तब तब देवी माँ अपनी इसी शक्ति से उन्हें खदेड़ डालती थी। इन सभी का माँ ने इसी शक्तिबल से वध किया था। रक्त बीज व अन्य दैत्यों को मारने के लिए माँ ने चक्र का उपयोग किया। धरती, आकाश व पाताल तीनों लोकों को अपनी ध्वनि से कंपायमान कर देने वाला शंख जब ऊंचे स्वर में युद्ध भूमि में गुंजायमान होता, तब दैत्य, असुर, राक्षसों की सेना भाग खड़ी होती थी। वे डर से कांपने लगते थे। वरुण देव ने देवी को ये शंख भेंट किया था। तीनों लोकों के क्षोभग्रस्त हो जाने पर जब दैत्य गण देवी की ओर हथियार लेकर दौड़े, तब देवी ने धनुष बाणों के प्रहार से समस्त सेना का नाश किया था। ये धनुष व बाणों के भरे हुए दो तरकश पवन देव ने अर्पित किए थे। अनेक असुरों व दैत्यों को घंटे के नाद से मूर्छित करके उनका विनाश करने वाली मां को ऐरावत हाथी के गले से उतरकर एक घंटा भगवान इंद्र ने दिया। साथ ही अपने वज्र से एक और वज्र उत्पन्न किया। वज्र व घंटा देवराज इंद्र ने मां को दिए थे। चंडमुंड का नाश करने के लिए मां ने काली का विकराल रूप धारण किया। नरमुंडों की माला, क्रोध से संपूर्ण मुख का रंग काला, जीभ बाहर की ओर लटक आई, ये स्वरूप विचित्र खट्वांग धारण किए हुए है। ये युद्ध तलवार व फरसे से लड़ा गया। दैत्यों का संहार हुआ। ये फरसा विश्वकर्मा ने उन्हें भेंट किया था। अगली कहानी के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकॉन क्लिक करना न भूलें।